हेलो बच्चों, मैंने आपको चौपाई एक, दो और तीन की व्याख्या बताया, जिसमें से आपको एक और दो के चौपाई से कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी बताए। आज मैं आपको चौपाई संख्या तीन से संबंधित कुछ क्वेश्चन आंसर बताने जा रही हूँ। जब आपने व्याख्या अच्छे से समझ ली है तो आपके लिए इसका क्वेश्चन आंसर बताना मुश्किल नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रही हूँ और आप वैसे ही बहुत समझदार हैं, आपको मालूम होगा। आ, मेरा पहला क्वेश्चन है कि लक्ष्मण ने परशुराम पर किस तरह व्यंग करके अपमानित किया? याद होगा आपको चौपाई संख्या तीन में कि मैंने आपको बताया था कि उसमें लक्ष्मण ने परशुराम के लिए कहा कि आप एक महान योद्धा हैं, लेकिन बार बार आप मुझे डरा धमका रहे हैं, व्यर्थ में ही आपने अपने शरीर पर कुठारू, कुल्हाड़ी, धनुष और बाण को संभाल करके रखा है। तो इस क्वेश्चन में यही है कि लक्ष्मण ने परशुराम पर किस तरह व्यंग करके अपमानित किया। तो वहां उन्होंने ये व्यंग किया लक्ष्मण ने कि हे मुनिश्रेष्ठ, मैंने आपको महान योद्धा समझा था, लेकिन आप तो मुझे बार बार अपना फरसा दिखा रहे हैं और मान और बता रहे हैं कि एक फूंक मारूं और पहाड़ उड़ जाए। अपनी तर्जनी दिखा करके आप बार बार डराने का प्रयत्न कर रहे हैं, लेकिन यहाँ कोई कुम्हड़े की बतिया नहीं है, यानी कमजोर नहीं है कि आपकी तर्जनी को देख करके वो डर जाए। तो इस तरीके से लक्ष्मण व्यंग करके परशुराम का अपमान कर रहे थे, उनकी वीरता पे व्यंग कर रहे थे। अगला क्वेश्चन है कि लक्ष्मण ने अपने कुल की क्या विशेषता बताई? तो देखिए, इसमें भी लक्ष्मण ने अपने कुल के बारे में बताया कि जो उनका कुल है रघुकुल, आप सबको मैंने बताया था कि जो रघुवंशी होते हैं वो चार चीजों के ऊपर अत्याचार नहीं करते हैं। पहला कि वो देवता पर अत्याचार नहीं करते हैं, ईश्वर भक्त पे अत्याचार नहीं करते हैं, ब्राह्मण पे नहीं करते हैं और गाय पे, यानी उनका कुल देवता, ईश्वर भक्त, ब्राह्मण और गाय पर अत्याचार नहीं करता, क्योंकि इन पर अत्याचार करने से उन्हें पाप लगता है। तो अपने इसी कुल की विशेषता का उन्होंने वर्णन किया कि उनका कुल इन चारों के ऊपर किसी भी प्रकार का अत्याचार नहीं करता, क्योंकि ये पूजनीय होते हैं। तो ये उनकी कुल की विशेषता थी। अगला क्वेश्चन है कि उन्होंने अपने कुल की विशेषता का उल्लेख क्यों किया? कि जो उन्होंने ये बताया कि उनका रघुकुल जो है इन सब के ऊपर अत्याचार नहीं करता, तो इसके पीछे कहने का क्या कारण था? तो लक्ष्मण ये इसलिए बता रहे थे परशुराम को क्योंकि वो ये बताना चाह रहे थे कि परशुराम ब्राह्मण हैं और वो ब्राह्मणों के ऊपर हाथ नहीं उठाते। क्यों? क्योंकि ब्राह्मण पूजनीय माना जाता है। तो अपने कुल के पीछे अपने कुल का वर्णन करने के पीछे उनका यही एक उद्देश्य था कि उनका कुल ब्राह्मणों पर नहीं अत्याचार करता और परशुराम एक ब्राह्मण हैं और ब्राह्मण होने के नाते वो उनके साथ युद्ध नहीं करना चाहते। अगला क्वेश्चन है हमारा कि परशुराम को हथियार नहीं रखना चाहिए, ऐसा लक्ष्मण ने क्यों कहा? इस चौपाई में आपने ये भी आ, समझा कि लक्ष्मण ने इस तरीके का भी परशुराम के ऊपर व्यंग किया था, उनके हथियारों पर व्यंग किया था। तो हथियारों पर व्यंग उन्होंने किस तरीके से किया था कि परशुराम को उन्होंने कहा कि हे मुनि, आप तो महान योद्धा हैं और महान योद्धा जो हैं वो अपनी बातों से अपनी वीरता का प्रदर्शन नहीं करते। और आप तो ऐसे हैं कि आप अपने बातों के ही माध्यम से हमको डरा धमका रहे हैं, इसलिए आपने व्यर्थ में ही धनुष, बाण और कुल्हाड़ी को धारण कर रखा है, क्योंकि आपके जो कड़वे वचन हैं वो ही आपके हथियार के समान हैं। आप अपने वचन से ही लोगों को मार सकते हैं, तो आपने व्यर्थ में ही धनुष, बाण और कुल्हाड़ी को धारण कर रखा है। तो ऐसे शब्दों को बता करके, ऐसे शब्दों का प्रयोग करके लक्ष्मण ने परशुराम के ऊपर व्यंग किया और उनको हथियार नहीं रखने के लिए भी उनके ऊपर व्यंग किया। अगला क्वेश्चन है कि आप इसमें है कि कुछ अलंकार से संबंधित मैं बात करूंगी कि आपने देखा कि चौपाई के कुछ लाइन में है कि पुनि पुनि मोहि दिखाव कुठारू, चहत उड़ावन फूंक पहारू। कि पुनि पुनि ये शब्द है, पुनि पुनि, इसमें अलंकार क्या है? तो मैं आपको बता दूं, इस पुनि पुनि शब्द में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार कैसे होता है? इसकी विशेषता होती है कि इस अलंकार में जो शब्द होता है वो रिपीटेड होता है। रिपीटेड यानी कि एक ही शब्द दो बार आता है। देखिए, एक चीज ध्यान में रखिएगा, काफी ऐसे अलंकार हैं जो कहीं ना कहीं थोड़ी थोड़ी चीजों से एक दूसरे से बहुत ज्यादा सिमिलर लगते हैं, लेकिन उनमें फर्क जो होता है उनके अर्थों का होता है। तो पुनि पुनि शब्द है, तो पुनि पुनि का अर्थ पहले अगर हम जाने जाने तो इसका मतलब होता है कि बार बार, पुनि पुनि मोहि दिखाव कुठारू, कि बार बार आप मुझे अपनी कुल्हाड़ी दिखा रहे हैं। तो आपने देखा यहाँ पे पुनि पुनि शब्द का एक ही मतलब है, वो है बार बार। अर्थ एक है, शब्द दो हैं, एक ही शब्द दो बार आया है, लेकिन उन दोनों शब्द का अर्थ एक है, बार बार। तो जब कभी रिपीटेड शब्दों में उसका अर्थ एक ही होता है तो वो पुनरुक्ति प्रकाश होता है। अब इसी तरीके से एक और काव्य की पंक्ति है कि कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, जे पाए बोराए न ते खाए बोराए। तो यहाँ पे आपने देखा कनक कनक शब्द भी दो बार आया है, लेकिन हम यहाँ पर पुनरुक्ति प्रकाश नहीं कह सकते, क्योंकि मैंने आपको कहा कि हम इन सब चीजों में जो अंतर होता है वो इनके अर्थों का अंतर होता है। तो पुनि पुनि शब्द में अर्थ एक था बार बार, लेकिन इस काव्य पंक्ति में कनक कनक ते सौ गुनी, कनक कनक शब्द में जो अर्थ है वो अलग है कि एक कनक का मतलब होता है सोना, सोना मीन्स गोल्ड, और दूसरा कनक का मतलब होता है धतूरा, धतूरा जिसको हम जहर कह सकते हैं कि जे पाए बोराए नर ते जे खाए बोराए। तो जे पाए कि जिस सोने को पाने से भी इंसान बौरा जाता है, बौरा जाना यानी पागल हो जाता है, और दूसरा खाने से यानी दूसरा जो कनक है धतूरा, उसके खाने से भी इंसान पागल होने लगता है। यानी कि दोनों ही के सिचुएशन में जो है वो कंडीशन जो है अलग अलग होती है खुशी की और दुख का। तो यहाँ पे एक कनक का अर्थ है सोना और दूसरे कनक का अर्थ है धतूरा, इसलिए यहाँ पे जो रिपीटेड शब्द हैं उनको हम पुनरुक्ति प्रकाश नहीं कह सकते, वो हमारा यमक अलंकार है। लेकिन मैंने आपको शब्द दिया पुनि पुनि शब्द में अलंकार, तो इस पुनि पुनि शब्द में इसका अर्थ है बार बार, तो यहाँ पे पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। अब दूसरा इसी चौपाई में आ, काव्य पंक्ति है, कोटि कुलिस सम वचन तुम्हारा। यहाँ पे लक्ष्मण ने परशुराम के लिए कहा, जो उन्होंने हथियार को धारण किया हुआ था, कि आपने व्यर्थ में ही हथियार धारण किया है, तो कोटि कुलिस सम वचन तुम्हारा, आपका जो वचन है कोटि कुलिस, कोटि करोड़ों कुलिस कड़वे वचन जो हैं वो कड़वे वचन के समान हैं कि आपके वचनों में ही इतनी ताकत है कि आप लोगों को मार सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको अपने लेक्चर में भी बताया था कि जिस पंक्तियों में सम, सरे, समान, सा, सी, से जैसे शब्द आ जाते हैं वहाँ पे उपमा अलंकार होता है। उपमा का मतलब होता है कंपेयर करना, किसी समानता को बताना। तो यहाँ पे है कोटि कुलिस सम वचन तुम्हारा, यहाँ पे आपने देखा सम शब्द आया है, तो सम शब्द को देख के ही आप समझ जाइए कि यहाँ पे उपमा अलंकार है, यानी वचनों को कड़वा कहा गया है, वो कड़वे कड़वे के समान है सारे वचन। तो इस पंक्ति में जो है वहां पे अलंकार जो है वो हमारा उपमा अलंकार है। तो आप इस चौपाई संख्या तीन से संबंधित क्वेश्चन आंसर को समझ गए और मैं आपको और भी क्वेश्चन आंसर यूं ही बताती रहूंगी और इस उम्मीद के साथ कि आप मेरे आ, हर बात को अच्छे से समझें, इसको लिखने की भी कोशिश करें, क्योंकि आप जितनी बार प्रैक्टिस करेंगे आपके लिए इतना ही अच्छा होगा। तो ये अभी जो मैंने आपको बताया वो चौपाई संख्या तीन की व्याख्या थी। इसके बाद मैं आपको चौपाई संख्या चार की व्याख्या उसके क्वेश्चन आंसर के साथ बताऊंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।